नमस्कार, मैं कौशलेंद्र प्रियदर्शी, आप देख रहे हैं news4nation. एक बड़ा सवाल लोगों के दिल में कौन रहा है कि आज Tamil Nadu जाना था, बड़े तामझाम से प्रचार प्रसार भी किया जा रहा था, लेकिन nitish kumar Tamil Nadu नहीं गए, Tejashwi यादव चले गए और उनके साथ nitish kumar के खास मंत्री संजय झा भी हो लिए। अब सवाल है, हालांकि nitish kumar की तरफ से ये बात कही गई है कि उनकी तबीयत खराब थी। एक दिन पहले जब वो मीडिया के सामने भी आए थे तो उन्होंने कहा था कि बहुत गर्मी है और मीडिया को बाइट देने से मना कर दिया था। हालांकि उस समय थोड़ा सा तलमला भी गए थे वो। लेकिन चलिए, हम Tamil Nadu के बहाने जो राजनीति चल रही है देश की सियासत में और Tejashwi यादव जो करने की कोशिश कर रहे हैं, हम उसकी बात बताएंगे कि आखिर जहां हिंदी भाषी लोग बहुत कम हैं, जहां हमारी राजनीति का, हिंदी पट्टी क्षेत्र की राजनीति का बहुत कोई अहमियत नहीं है, वहां बार-बार दौड़ कर जाना आखिर क्या संदेश है। जहां हम अगर पूरे विपक्ष को एकजुट करना चाहते हैं तो उस स्थिति में कांग्रेस से करुणानिधि का नहीं पड़ता है, ये जगजाहिर है, स्टालिन का नहीं पड़ता है। तो सवाल है कि उस स्थिति में वहां के स्थानीय कार्यक्रमों में जाकर के Tejashwi यादव क्या संदेश देना चाहते हैं। पता चला है ऐसा कि उन्होंने एक पुस्तकालय का उद्घाटन भी किया है। अच्छी बात है, डिप्टी सीएम है, उनको करना चाहिए, जाना भी चाहिए, दोस्ती है तो। लेकिन इस दोस्ती के बहाने और ये दौरा के बहाने आखिर Tejashwi यादव साबित क्या करना चाहते हैं, किस तरीके से? क्या विपक्ष को एकजुट करने में स्टालिन मदद करेंगे या Tamil Nadu जाकर के राष्ट्रीय स्तर पर ऐसा कोई संदेश देना चाहते हैं कि देखिए हम नेशनल लीडर हैं और एक तरीके से लोगों को एकजुट करने की कोशिश कर रहे हैं। लगातार आपने देखा होगा कि स्टालिन के बर्थडे पर भी Tamil Nadu गए थे Tejashwi यादव। उस समय विधानसभा संभवतः चल रहा था, लोगों ने प्रश्न भी पूछा था। तो सवाल तो लोगों के दिल में है या पूछ भी रहे हैं कि आखिर बार-बार और किसी राज्यों में, आपने केरल, मैंने देखा कि केरल गए थे, लेकिन Tamil Nadu ये दौड़ दौड़ कर जा रहे हैं, इसके पीछे का कारण क्या है? Tamil Nadu जाने की जरूरत क्या है? उससे किस तरीके का सियासी संदेश पूरे देश के अंदर जाएगा? क्या स्टालिन और कांग्रेस को एक मंच पर लाने में Tejashwi यादव सफल होंगे? क्या केजरीवाल और बाकी लोग, केजरीवाल तो 22 तारीख को ही आ रहे हैं, तो जो लोगों के दिल में प्रश्न उठ रहा है वह यह कि Tamil Nadu से किस तरीके का तीर मारेंगे Tejashwi यादव जिससे विपक्ष की एकता की खिचड़ी पक जाएगी।
अब ये तो वक्त बताएगा। 23 जून को जो यहाँ बड़ी बैठक होने जा रही है, nitish kumar ने बुलाया है, बड़े-बड़े नेता आ रहे हैं, उसका लब्बो लुआब क्या होगा। लेकिन उससे पहले लगातार दक्षिण भारत के एक बड़े राज्य में जाकर के Tejashwi यादव यह साबित करना चाहते हैं कि हमारी भी जो लीडरशिप है उसे राष्ट्रीय स्तर की मान्यता धीरे-धीरे प्राप्त है। मतलब लोग हमें भी एक राष्ट्रीय स्तर के नेता के तौर पे स्वीकार करें। क्योंकि लालू यादव का जो अपना, अपनी सियासी ताकत थी वो बिल्कुल उस ज़माने में जिस समय लालू सियासत करते थे उस ज़माने में नेशनल स्तर पर उनकी एक खनक थी। Tejashwi यादव संभवतः उन्हीं के पदचिन्हों पर चलते हुए तमाम नेताओं से मिलकर के, चाहे वो अखिलेश यादव हों या फिर कई दफ़ा तो ऐसा दिखता है कि अखिलेश यादव से भी ज़्यादा ज़्यादा दौरा वो करते हैं और ज़्यादा नेताओं से मिलते हैं। दक्षिण भारत में अखिलेश संभवतः कभी नहीं गए, लेकिन Tejashwi यादव लगातार दक्षिण भारत जाकर केरल भी गए थे वो, और वामपंथी नेताओं से मिले भी थे। यहाँ भी Tamil Nadu भी लगातार जा रहे हैं। तो कोशिश है कि किसी तरीके से एक सूत्र में बांध करके बीजेपी के खिलाफ जो मुहिम चलाया जा रहा है उसको गति दी जाए। अब यह समय बताएगा कि 23 जून को जो यहाँ विपक्षी एकता वाली सियासत हो रही है उसकी खिचड़ी कैसी पकती है और फिर उसके खाने का आनंद कैसे मिलेगा। हालांकि समाजवाद को लेकर के जो कथाएं और कहानियां, जो इतिहास प्रचलित रहा है, उससे तो बड़ा एक बुरा अनुभव फीडबैक रहा है कि आने वाले दिनों में क्या होगा। लेकिन वक्त के साथ कहा जाता है ना कि सियासत बदलता है, तो सियासत जब बदलेगा और मोदी के खिलाफ ये लोग जो खड़े होने की कोशिश कर रहे हैं, तो उस खड़े होने में इनके पैरों में कितनी ताकत स्टालिन दे पाएंगे, केजरीवाल दे पाएंगे, ममता दे पाएंगी, ये तो वक्त बताएगा। या फिर जो खड़े हो रहे हैं उन्हीं पैरों को खींचने का काम एक दूसरे के खिलाफ ये लोग करेंगे। लेकिन कुल मिलाकर Tejashwi यादव ऐसा, ऐसी कोशिश में लगे हैं कि हम एक राष्ट्रीय स्तर पर अपनी मान्यता को भी लोगों को स्वीकार करवा सकें और मोदी के खिलाफ उत्तर से लेकर दक्षिण तक विरोध का झंडा बुलंद हो, जिसके नीचे सारे लोग एकजुट हो सकें।